हेलो एवरिवन आज मैं बताँगे सेचिक समासास्त्र का अर्थ क्या है सेचिक समासास्त्र सिक्षा और समाज दो सब्दों से मिलकर बना है जिसका अर्थ होता है समासास्त्र में सिक्षा या सिक्षा में समासास्त्र का शमावेश सेचिक समासास्त, सिच्छा और समाज दो सब्दों से मिलकर बना है और जिसका अर्थ है समासास्त में सिख्षा या सिख्षा में समासास्त का होना अब यहां जोर्ज पेनी के इनुसार पढ़ेंगे सेचिक समासास्त का जनक माना जाता है जोच पेनी को सेचिक समाज सास्त्र का जनक माना जाता है सिक्षा में समाज के गुनों एवं उसके तत्वों को सम्मिलित करके जिस सिक्षा का निर्मान होता है उसको हम सेचिक समाज सास्त्र कहते हैं सिक्षा में समाज के गुने उसके तत्व समिलित होते हैं जिससे सिक्षा का निर्मान होता है उसको सेचिक समाजसास्त्र कहते हैं सेचिक समाजसास्त्र में उन सभी सिधानतों को अपनाया जाता है जो सिक्षा के सिधानतों में अपनाया जाता है सिक्षिक समाज के साथ संबन सद्यों से चला आ रहा है बहुत दिनों से चला आ रहा है फिर भी हम चाहिक वेदिक काल की बात करे या बोध काल मुसलिम काल या ब्रिटिस काल जिस काल की सिक्षा जिस काल में थी उसी काल के समाज का परभाव उनकी सिक्षा में समय रूप से देखा जाता था किसी भी काल का हो उसी का परभाव उसमें देखा जाता था और सिक्षा का अर्थ भी उसी रूप में देखा वेश समझा जाता था और सबसे महत्यपुर्ण बात सिक्षा का पैटकर्ण और सिक्षा के उद्देश भी उसी काल के समाज की विचारधारा एवं उस समय की समाज की अवसक्ता के अनुरूप ही निर्धारित होती थी जैसा कि आप जानते हैं कि किसी समाज की सिक्षा अच्छी और ज्ञानवान होगी तो हो समाज भी सेब संसकारे सिक्षित एवं उस समाज से मौलिक गुनों का समाविस होगा जैसा कि हम सब भी जानते हैं कि जहां अच्छी सिक्षा और ज्ञानवान होगी तो उस समाज में सेब संसकारे सिक्षित एवं उस समाज की मौलिक गुनों का समाविस होगा यानि कि अच्छे तरह से समाज का होगा पर या तभी समभव है जब उस समाज में सिक्षा ब्यापत और अन्यता हुआ समाज भरष्टा सार दरिदर्ता आग्यानता से युक्तु होगा जब सिक्षा अच्छी होगी तब इस सब भरष्टा स्चार दर्दर्ता ग्यानता से उक्तु होगे छात्रों को उनके समाज का ग्यान भली भाती हो सके एवं वा उस समाज के हिसाब से अपने वेहवार में उचित परिवर्तन कर सके और आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब माइ यूटूब चैनल एंड शेयर जरुए